तोते की एसी कौनसी पर जाती है जो उड़ नहीं सकती, कौनसा जीव अपनी जीव कभी बाहर नहीं निकाल सकता कि जीव में दिल, दिमाग और हड़ी नहीं होती और वो जीव अमर है यानि कभी नहीं मरते दोस्तो इन सभी सवालों की जवाब और ऐसे ही अमेजिंग फेक्ट जानने के लिए वीडियो को पूरा इंड तक जरूर देखियेगा वुडफ्रोग नाम का एक ऐसा मेढग होता है जो सर्दी से बचने के लिए बर्फ में जम जाता है और इस दवरान ये सांस लेना बंद कर देता है तथा इसका दिल भी धड़कना बंद हो जाता है लेकिन जब गर्मियों में बर्फ पिघलती है तब ये मेढग फिर से जिन सकती है और मगर मच अपने जीब कभी बाहर नहीं निकाल सकते और क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा पच्छी हमें सुतर मुर्ग की याद दिलाता है और दुनिया का सबसे बड़ा अंडा सुतर मुर्ग का ही होता है जिसके अंडे की लंबाई लगबग 18 से होती है बस एतना ही नहीं सुतुर मुर्ग धर्ती पर अकेला ऐसा जानवर है जिसकी आखें उसके दिमाग से बड़ी होती है नमबर 8 कच्छुए को धर्ती पर सबसे जाधा दिन तक जीने वाले जीओं में से एक माना जाता है ये 200 से 200 साल तक जिंदा रहते हैं इस वक्त धर् इस मई को विश्चु कच्छुआ दिवस मनाया जाता है नमबर 7 यह है लायर बर्ड यह दुनिया में सबसे खुबसूरत पच्छियों में से एक होता है जो केवल अस्टेलिया में पाया जाता है यह पच्छी नकल करने में बड़ा ही कुसल होता है यह दूसरे के गाने, कु दात की कीमत तक्रीबन और 30 लाख रुपए होती है और उनके दोनों दातों का वजन लगभग 3-5 किलोग्राम होता है इसलिए उन्हें उनके दातों के लिए मार दिया जाता है और क्या आप जानते हैं कि उल्लू, चुहे, साप, गिलहरी, मचली से लेकर दूसरे उल्लू तक क खा जाते हैं ये लगभग 30 साल तक जिन्दा रहते हैं और इनके डात नहीं होते ये अपने खाने को चबाते नहीं है बलकि सीधे निगल जाते हैं तोते की 400 पर जातियों में से काकापो ही एक ऐसा तोता है जो उड़ नहीं सकता काकापो को उल्लू तोता भी कहा जाता है यो तोता अधिक्तर निवची लैंड में पाय जाता है दुनिया के सबसे नुकसान देहकीडे रेगिस्तान के टिद्दे होते हैं उनका एक बड़ा जुन्ड एक ही दिन में 20 हजायट ननाज और पवधों को सफा चट कर सकता है नंबर फोर चुहों के आगे वाले दाथ तेजी से बढ़ते जाते हैं इसलिए वो दाथों को दिवार इत या सिमेंड पर घिशते रहते हैं या घरों के रखे समान को कुतर देते हैं अगर चु जीव जमतुओं को प्राकृतिक आपदा का पुर्भा भास हो जाता है जैसे कि जेली फिस मचली को तुफान आने का अंदेशा 10-15 घंटे पहले ही हो जाता है और यह किनारा छोड़कर गरे समुदर में चली जाती हैं और क्या आप जानते हैं कि जेली फिस के सरीर में दिल, दिमाग और एक भी हड़ी नहीं होती इनके सरीर में 95% तक पानी होता है और जेली फिस कभी नहीं मरती यह जब तक चाहे तब तक जिन्दा रह सकती है नमबर टू आटोपस एक ऐसा जानवर है जो बच्चे पैदा करने के बाद मर जाता है और इसका खून नेले रंका होता है नमबर वन दुनिया की सबसे तेज दहार विल मचली की होती है जो 125 से लेकर 130 देसिबल तक का साउंड निकालती है यानि की विल मचली की अवाज 800 किलोमीटर दूर से भी सुनाई दे सकती है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं ऐसे एक इसी और रोचर जनकारी क के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत